हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, नीतीश कैबिनेट की बैठक में खुला नौकरी का पिटारा, पचपन सौ से अधिक पदों पर होगी भर्ती, गृह विभाग और मेट्रो में बम्पर बहाली। जी हां, बड़ी खबर पटना से सामने आ रही है, जहां मुख्य सचिवालय में चल रही नीतीश कैबिनेट की अहम बैठक खत्म हो गई है। बैठक में कुल 35 एजेंडों पर मुहर लगी है। मंत्री परिषद की इस अहम बैठक में नौकरी का पिटारा खुला है। राज्य के विभिन्न विभागों में हजारों पदों पर बहाली की स्वीकृति मिली है। गृह विभाग और स्वास्थ्य विभाग के अलावा पटना मेट्रो में भी बहाली की स्वीकृति मिली है। विभिन्न विभागों में लगभग पचपन सौ से अधिक पदों को सृजित करने की स्वीकृति मिली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि गृह विभाग में खाली पड़े दो सौ अठारह पद, पटना मेट्रो में एक सौ अट्ठासी पद, मत्स्य प्रसाद पदाधिकारी के दो सौ चौसठ पद, नगर विकास एवं आवास विभाग में पैंतालीस सौ तीन पद और स्वास्थ्य विभाग में चार सौ तीन पदों को भरने की स्वीकृति मिली है। बड़ी खबर, पंचायत चुनाव के दौरान कोरोना से कर्मी की मौत होने पर दिए जाएंगे 30 लाख रुपए, कैबिनेट बैठक में लिया गया फैसला। जी हां, बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में बुधवार को राज्य कैबिनेट की बैठक हुई। इस बैठक में यह फैसला हुआ कि पंचायत चुनाव के दौरान कोरोना वायरस से कर्मी की मौत होने पर उसके परिजनों को 30 लाख रुपए मिलेंगे। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने बताया कि कोरोना से लड़ाई को लेकर 80 करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है। इससे कोरोना नियंत्रण को लेकर आवश्यक सामग्री की खरीद होगी। नीतीश सरकार का बड़ा फैसला, बेरोजगारों को हर महीने दिए जाएंगे एक एक हजार रुपये। जी हां, बुधवार को हुई कैबिनेट बैठक में सरकार राज्य के बेरोजगार युवाओं के लिए तोहफा लेकर आई है। सरकार ने बिहार में बारहवीं पास एक लाख युवाओं को स्वयं सहायता भत्ता देने का फैसला लिया है। इस संबंध में योजना एवं विकास विभाग ने अपने आदेश में मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना को अगले पाँच साल तक बढ़ा दिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना के तहत अब पहले की तरह बीस से पच्चीस साल के बारहवीं पास बेरोजगार युवाओं को रोजगार की खोज में मदद करने के लिए रोजगार भत्ता दिया जाएगा, जो कि हर महीने एक हजार रुपये का होगा। बिहार कैबिनेट की बैठक में बड़ा फैसला, गाड़ियों के फिटनेस प्रमाण पत्र का जुर्माना भी घटा। जी हां, कल हुई कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया कि फिटनेस प्रमाण पत्र की वैधता समाप्ति के बाद विलंब के प्रत्येक दिन के लिए पचास रुपये फाइन को तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक कम किया गया है।
दो पहिया और तीन पहिया परिवहन के लिए फाइन पचास रुपये प्रतिदिन थे, इसे दस रुपये किया गया है। इसी तरह व्यावसायिक ट्रैक्टर के लिए पचास रुपये प्रतिदिन को घटाकर पंद्रह रुपये प्रतिदिन, छोटे चार पहिया परिवहन वाहन के लिए पचास रुपये प्रतिदिन को घटाकर बीस रुपये प्रतिदिन किया गया है और भारी व्यावसायिक परिवहन वाहन और अन्य वाहनों के लिए यह फाइन पचास तीस रुपये प्रतिदिन तक किया गया है। बिहार में फिर महंगा हुआ बालू, नीतीश सरकार ने बंदोबस्ती राशि में 50 फीसदी का किया इजाफा। जी हां, बिहार में एक अप्रैल यानी गुरुवार से बालू एक बार फिर महंगी हो जाएगी। राज्य सरकार ने बालू बंदोबस्ती की राशि 50 फीसदी बढ़ाने का फैसला किया है। कैबिनेट की बैठक में 1 अप्रैल 2021 से लेकर 30 सितंबर 2021 तक के लिए बंदोबस्ती राशि 50 फीसदी बढ़ाकर अवधि विस्तार करने की स्वीकृति दे दी है। साथ ही साथ परिवहन विभाग में बालू और गिट्टी ले जाने के लिए विशेष परिस्थितियों में बस्तर जिले के चौसा में बन रहे थर्मल पावर प्रोजेक्ट को देखते हुए निर्धारित शर्तों पर चौदह चक्के और इससे ऊपर वाले ट्रकों से अनुमान क्षमता के अनुरूप परिवहन की मंजूरी दी है। बड़ी खबर, बिहार में बड़ा कोरोना का खतरा, तीन दिन तक बंद रहेंगे शोरूम, डीएम को बस और ऑटो को जब्त करने का दिया निर्देश। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सभी डीएम, एसएसपी और एसपी को मास्क चेकिंग का सघन अभियान चलाने और दंडात्मक कार्रवाई करने का सख्त निर्देश दिया गया है। प्रमंडलीय आयुक्त ने सभी जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक को कोविड प्रोटोकॉल का अनुपालन कराने हेतु सार्वजनिक स्थलों, दुकान, शॉपिंग मॉल, सब्जी मंडी, bus stand, railway station, public transport और भीड़ भाड़ वाले क्षेत्रों में मास्क चेकिंग का सघन अभियान चलाने का साथ ही साथ कार्रवाई करने का सख्त निर्देश दिया है। कमिश्नर ने निर्देश दिया कि कोरोना प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने वाले शोरूम को तीन दिन तक बंद रखने की कार्रवाई भी की जा सकती है। शहर में रोको टोको अभियान को भी तेजी से चालू करने का निर्देश दिया गया है। कोरोना प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने पर बसों और ऑटो को जब्त किया जाए। बड़ी खबर, बिहार के सभी मुखिया के लिए एक और बुरी खबर, समय पर चुनाव नहीं हुआ तो डीएम और बीडीओ के पास चला जाएगा सारा पावर। जी हां, बिहार के मुखिया का चुनाव जल्द ही होने वाला है। मुखिया के साथ साथ सरपंच, वार्ड सदस्य, पंच, पंचायत समिति सदस्य और जिला परिषद सदस्य के भी चुनाव होने वाले हैं। पंचायत चुनाव से पहले सैकड़ों मुखिया और वार्ड सदस्यों को करारा झटका लग सकता है, क्योंकि नीतीश सरकार एक बड़ा कदम उठाने की तैयारी में है। बिहार में पंचायत चुनाव की तैयारियां जोरों पर है, लेकिन अभी भी चुनाव की तारीखों का ऐलान नहीं हो पाया है। अगर पिछले चुनाव से तुलना करें तो अभी ही एक महीना से ज्यादा विलंब हो चुका है। ईवीएम मशीन से चुनाव कराने का मामला इतना फंस गया कि फिलहाल चुनाव की तारीखों का ऐलान संभव नहीं है। आपको बता दें कि अगर पंचायत चुनाव समय पर नहीं होता है तो पंचायती राज कार्य डीएम के माध्यम से अधीनस्थ पदाधिकारियों को दिए जाएंगे। वार्ड, ग्राम पंचायत और पंचायत समिति के कार्य बीडीओ कराएंगे और जिला परिषद के माध्यम से होने वाले कार्य को ज़िले के डीडीसी कराएँगे। इन्हीं अफसरों के पास ही सारा पावर होगा। चूँकि अभी विधानमंडल का सत्र नहीं चल रहा है, इसलिए अध्यादेश के माध्यम से अधिनियम में संशोधन किया जाएगा। बाद में विधानमंडल सत्र से भी इसे पारित कराया जाएगा। पटना एयरपोर्ट से दरभंगा एयरपोर्ट के लिए चली इलेक्ट्रिक बस, बेतिया और सीतामढ़ी के लिए चलाई जाएगी सीएनजी बसें। जी हाँ, पटना एयरपोर्ट से Darbhanga airport via Muzaffarpur electric bus का परिचालन शुक्रवार को शुरू हो गया। वहीं पटना से वाल्मीकि नगर भाया मुजफ्फरपुर एसी बस सेवा का भी शुभारंभ किया गया। यह बस चार पर्यटन स्थल वैशाली, केसलिया, लोरिया होते हुए वाल्मीकि नगर तक जाएगी। इसके साथ ही आपको बता दें कि जल्द ही एक और इलेक्ट्रिक बस मुजफ्फरपुर रीजन को मुजफ्फरपुर से दरभंगा के लिए मिलेगी। इसके अलावा जल्द पाँच सीएनजी बसों का परिचालन शुरू किया जाएगा, जो पटना से मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर से बेतिया व मुजफ्फरपुर से सीतामढ़ी के लिए चलेगी। लोगों की डिमांड पर जल्द ही मुजफ्फरपुर से पटना के लिए फकोली, लालगंज, हाजीपुर होते हुए पटना के लिए बस का परिचालन शुरू किया जाएगा। राजकीय सम्मान के साथ होगा रहमानी साहब का अंतिम संस्कार, सीएम नीतीश ने की घोषणा। जी हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इमारत ए एशिया बिहार, झारखंड एवं ओडिशा के अमीर ए शरीयत एवं पूर्व विधान पार्षद हजरत मौलाना सैयद मोहम्मद वली रहमानी साहब के निधन पर गहरी शोक संवेदना व्यक्त की है। मुख्यमंत्री ने अपने शोक संदेश में कहा कि हजरत मौलाना सैयद मोहम्मद वली रहमानी साहब के इंतकाल की खबर से बहुत दुखी हूँ। उनका नाम बिहार एवं देश के मशहूर आलिम ए दीन में शुमार होता था। रहमानी साहब से हमारा बहुत पहले से आत्मीय संबंध रहा है एवं कई अहम मुद्दों पर उनसे चर्चाएं होती रही है। वे All India Muslim Personal Law Board के महासचिव एवं खानका ए रहमानिया मुंगेर के सज्जानदर्शी भी थे। इसके साथ ही उन्होंने घोषणा किया कि उनका अंतिम संस्कार राज के सम्मान के साथ होगा। नीतीश सरकार ने जारी की गाइडलाइन, बस आधे यात्री करेंगे सफर, सरकारी कार्यालय में इनके प्रवेश पर रोक। जी कोरोना संक्रमण को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शनिवार को उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की। इसमें कई बड़े फैसले लिए गए, जिसमें फैसला लिया गया कि बसों में आधे यात्री ही सफर करेंगे। इसके साथ ही सरकारी कार्यालय में आम लोगों के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है। हालांकि शादी और श्राद्ध पर रोक नहीं है, लेकिन इसमें शामिल होने वाले लोगों की संख्या सीमित होगी। बड़ी खबर, पाँच अप्रैल को जारी होगा बिहार बोर्ड मैट्रिक का रिजल्ट, टॉपर स्टूडेंट का इंटरव्यू संपन्न। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति मैट्रिक 2021 का रिजल्ट जल्द ही जारी करेगा। पाँच या छह अप्रैल को रिजल्ट जारी होने की संभावना है। रिजल्ट को फाइनल टच देने की तैयारी में बिहार बोर्ड उत्तर पुस्तिकाओं के आधार पर टॉपर का इंटरव्यू ले रही है। आपको बता दें कि कुछ स्टूडेंट को इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था। इसमें पब्लिक हाई स्कूल सूर्यगढ़ा से Neeraj Kumar, plus two high school की मनीषा कुमारी, हर्ष कुमार उत्क्रमित हाई स्कूल पवई से सम्राट प्लस टू हाई स्कूल से केंद्री के स्वर्णिमा सिंह और plus two high school Kendi Singhpur की छात्रा सपना चंद्रवंशी के साथ अन्य जिलों के भी स्टूडेंट शामिल हुए थे, जिसमें अब इंटरव्यू की प्रक्रिया शुक्रवार को ही समाप्त हो गई है। अब यह माना जा रहा है कि पाँच या छह अप्रैल को रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। दसवीं और बारहवीं की परीक्षा दे रहे छात्रों की मदद के लिए सीबीएसई ने लॉन्च किया ई परीक्षा पोर्टल, मिलेगी ये जानकारी। जी हाँ, सीबीएसई ने दसवीं व बारहवीं के परीक्षार्थियों की सुविधा के लिए ई परीक्षा पोर्टल लॉन्च किया है। इसमें परीक्षा केंद्र सहित तमाम जानकारियां उपलब्ध होगी। बोर्ड की माने तो इस पोर्टल की मदद से छात्र अपने परीक्षा केंद्र में बदलाव भी कर सकते हैं। इसके लिए पहले छात्रों को पोर्टल पर रजिस्टर करना होगा। हर छात्र को यूजर आईडी दिया जाएगा। छात्र यूजर आईडी, पासवर्ड और सिक्योरिटी पिन के माध्यम से पोर्टल खोल सकेंगे। इस पोर्टल से छात्र परीक्षा संबंधित हर तरह की जानकारी ले सकते हैं और परीक्षा केंद्र तथा प्रायोगिक परीक्षा केंद्र भी बदल सकेंगे। डेट शीट भी यहाँ से देखी जा सकती है। इसके अलावा दसवीं के छात्रों का इंटरनल असेसमेंट और बारहवीं के छात्रों का इंटरनल ग्रेड को अपलोड किया जाएगा। में बिहार आए लोग आसानी से लौट सकेंगे वापस। पाँच अप्रैल से चलेगी चार जोड़ी एक्सप्रेस व पैसेंजर ट्रेन। जी हाँ, यात्रियों की भीड़ को देखते हुए रेलवे ने पाँच अप्रैल से चार जोड़ी एक्सप्रेस व पैसेंजर ट्रेनों को चलाने का फैसला लिया है। एक्सप्रेस ट्रेन दो दिन भागलपुर से चलेगी, वहीं पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन नियमित होगा। पहली एक्सप्रेस ट्रेन संख्या जीरो दो तीन चार नौ भागलपुर नई दिल्ली सुपरफास्ट पाँच और बारह अप्रैल को चलेगी। यह ट्रेन भागलपुर से शाम पाँच बजकर चालीस मिनट में खुलेगी और अगले दिन दोपहर बारह बजकर पैंतीस बजे दिल्ली पहुंचेगी। नई दिल्ली से छः और तेरह अप्रैल को यह ट्रेन भागलपुर के लिए रात ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट में रवाना होगी और अगले दिन आठ बजे भागलपुर पहुंचेगी। तो वहीं पैसेंजर ट्रेन पाँच अप्रैल से भागलपुर जमालपुर व जमालपुर किऊल के बीच चलेगी। खबर, बिहार सरकार ने अवैध खनन पर लगाम लगाने की ठानी, विभाग जल्द ही करने जा रहा है कानून में संशोधन। जी हाँ, बिहार सरकार बालू और पत्थर के खनन से जहां एक हजार करोड़ की भी राजस्व उगाही नहीं कर पाती है, वहीं इस धंधे में लगे अवैध कारोबारी तीन से पाँच हजार करोड़ रुपए की सालाना रकम अपनी जेब में भर ले जा रहे हैं। शायद इसी कारण अवैध खनन करने वालों के खिलाफ सरकार सख्त एक्शन की तैयारी में है। वह एक नया नियमावली तैयार करने जा रही है, जिसमें वाहन में ट्रक, जेसीबी हो या कोई भी वाहन, अगर वह अवैध खनन करते पाया गया तो उसकी जब्ती की जाएगी। इसके बाद ऐसे वाहनों की विभाग नीलामी भी करेगा। अधिकारी ने कहा कि अवैध खनन करने वालों पर शिकंजा कसने के लिए खान एवं भूतत्व विभाग यह प्रावधान करने जा रहा है। बिहार सरकार की कोशिश है कि हर हाल में अवैध खनन पर लगाम लगे।
और अंत की बड़ी खबर खबर अगले सत्र से बिहार के सरकारी स्कूलों में भी होगा नर्सरी की पढ़ाई, सिलेबस तैयार करने में जुटा शिक्षा विभाग। जी हाँ, प्रदेश के सरकारी स्कूलों में भी अब प्राइवेट स्कूल की तरह नर्सरी कक्षाएं संचालित होगी। तीन साल से पाँच साल तक की उम्र की इन नर्सरी क्लास के बच्चों को पढ़ाने के लिए शिक्षा विभाग ने सिलेबस बनाने की तैयारी शुरू कर दी है। ऐसे बच्चों को पढ़ाने के लिए शिक्षकों, विशेषकर महिला शिक्षकों को खास तौर पर ट्रेन करने पर विचार चल रहा है। इस बात पर सैद्धांतिक सहमति बन गई है कि नर्सरी कक्षाओं के संचालन के लिए आंगनबाड़ी केंद्रों से बच्चे लिए जाएंगे। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि भारत की प्रथम बोलती फिल्म कौन सी है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।